हेलो गाइस, आज है नवंबर की 24 तारीख और winter season में लगने वाले वेजिटेबल्स और फ्लावरिंग प्लांट की सीडलिंग और कुछ नया प्लांट मैं नर्सरी से ख़रीद कर लाया था, जिसका सीडलिंग और रिपोर्टिंग मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर छत के ऊपर मैं थोड़ा सा जगह पे देखिए यहाँ पर बेड बनाया हूँ, जिसके अंदर धनिया और पलंग को ऑलरेडी सीडलिंग कर दिया था और पलंग और धनिया दोनों ही सीडलिंग कंप्लीट होकर बहुत सारे प्लांट्स निकल कर आए हैं। तो ऐसे कुछ मेरे जो छत के ऊपर कैरी है वहाँ पर भी किया हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैं मूली मतलब रेडिश की सीडलिंग किया हूँ कल ही। तो ये तो आने वाले दो तीन दिन बाद इसमें सीडलिंग नज़र आएंगे, लेकिन यहाँ पे थोड़ी बहुत बचा था धनिया और पालंग का बीज जो यहाँ पर मैं लगाया था, और इसके नीचे छोटे से जगह के अंदर यहाँ पर और यहाँ पर भी बहुत सारे धनिया के सीडलिंग्स में किया था कल, जो अभी भी देखिए जर्मिनेट हुआ नहीं है, आने वाले दो तीन दिन लगेंगे इसको जर्मिनेट होने में। और यहाँ पर टमाटर और धनिया के सीडलिंग्स किया था, जिसमें से टमाटर तो टमाटर के जो प्लांट है वो तो बहुत ही अच्छे से इसके ग्रोथ शुरू हो चुके हैं, बहुत सारे लीव्स निकल कर आए हैं। और यहाँ पर एक मैरीगोल्ड के प्लांट है जिसको मैं ग्रो नहीं किया था, अपने आप ही ग्रो हुआ है, बहुत सारे फूल खिल रहे हैं अभी। और इसी से कटिंग करके कुछ प्लांट मैं बनाया था, मतलब कटिंग किया था, उसका भी रिजल्ट मैं शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले थर्ड जो कैरी है उसके अंदर भी रेडिश मतलब पालंग की सीडलिंग किया हूँ कल ही। देखते हैं कितने समय लगते हैं इसमें सीडलिंग्स को जर्मिनेट होने में। तो ये तो था कैरी का रिजल्ट, जिसके अंदर मैं winter season वाले वेजिटेबल प्लांट्स की सीडलिंग कर चुका हूँ। और मेरे पपाया प्लांट पे अभी भी बहुत सारे पपाया लगा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ 10-12 पपाया अभी भी है। और इससे पहले मैं बहुत सारे पपाया को हार्वेस्ट भी कर चुका हूँ। तो आने वाले कुछ दिनों में मैं और एक पपाया के प्लांट लेकर आऊँगा और कैरी के अंदर ग्रो कर लूँगा। लेकिन इस साइड पे यहाँ पर मेरे जो बनाना के प्लांट है वहाँ भी मैं थोड़े बहुत सीडलिंग किया था धनिया के, वो भी देखिए प्लांट्स निकल कर आ चुका है। और यहाँ पे थर्मोकॉल डिब्बे के अंदर टमाटर के प्लांट्स का ग्रोथ देखिए बहुत ही अच्छा है। एक साथ सभी टमाटर प्लांट्स को मैं रिपोर्ट किया था, नर्सरी से लाया था ढाई रुपया पर पीस। और यहाँ पर भी धनिया और पालंग का देखिए छोटे छोटे से प्लांट्स आपको देखने को मिल जाएगा। इस साइड पे भी और एक थर्मोकॉल के डिब्बे हैं जिसके अंदर भी दो दो करके मैं टमाटर के प्लांट को ग्रो किया हूँ। देखिए यहाँ पर भी दो प्लांट है, यहाँ पर भी दो प्लांट है। और इस साइड पे और एक थर्मोकॉल के डिब्बे के अंदर देखिए यहाँ पर भी दो प्लांट है। लेकिन सबसे अच्छा ग्रोथ इस प्लांट का है, मतलब इस थर्मोकॉल डिब्बे के अंदर जो टमाटर के प्लांट है, इसका ग्रोथ सबसे बढ़िया है। बहुत सारे नए नए से ब्रांच और लीव्स निकल कर आए हैं और यहाँ पर भी पालंगा धनिया के देखिए प्लांट देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर और एक कैरी है जिसके अंदर मैं बीन्स की सीडलिंग किया था, चार सीडलिंग किया था, जिनमें से खाली एक ही सीड्स जर्मिनेट होकर देखिए प्लांट बना है, बाकी अभी भी जर्मिनेट हुआ नहीं है। तीन या चार दिन हुआ होगा इसको सीडलिंग किए हुए। जो भी हो, आने वाले दो तीन दिन के अंदर मुझे लगता है इसमें से और एक आध प्लांट निकल कर आए तो मैं आप लोगों के साथ इसके भी अपडेट शेयर करता रहूँगा। और यहाँ पर सभी winter season वाले फ्लावरिंग प्लांट, जहाँ पर एक भी प्लांट को मैं खरीदा नहीं हूँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपके मैरीगोल्ड, क्रिसेंथेमम और कुछ डहलिया के भी प्लांट है, और भी डहलिया के प्लांट है जिसको मैं अभी फ़िलहाल छाव पर रखा हूँ। यहाँ पर दो प्लांट है और सबका ग्रोथ बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर कुछ प्लांट है मैरीगोल्ड के जिसको खरीद कर लाया था नर्सरी से। ये शायद येलो वैरायटी है, बहुत सारे फूल खिलेंगे, तीन प्लांट है। और इसके अलावा यहाँ पर चार प्लांट है जो रेड कलर में फ्लावरिंग करेंगे, जिसमें से देखिए यहाँ पर बर्ड्स भी निकल कर आए हैं। इस सब बर्ड्स को मैं अभी कट कर दूंगा ताकि प्लांट का ग्रोथ बहुत ही अच्छे हो। बहुत सारे नए नए से ब्रांचेस निकल कर आए। और इस साइड पे जहाँ पर छाव पे फिलहाल कुछ प्लांट है, यहाँ पर जैसे कि मैं बताया, देखिए यहाँ पर डहलिया के एक, दो, तीन प्लांट को रिपोर्ट किया हूँ। वहाँ पे मैरीगोल्ड के प्लांट है, वहाँ पर क्रिसेंथेमम के प्लांट है। यहाँ पर फैले हुए पॉट के अंदर कल ही मैं पिटूनिया के प्लांट्स को ग्रो किया हूँ। एकदम छोटा सा प्लांट है, दो तीन पत्ते ही देखने को मिलेगा। और कुछ कटिंग जो मैं किया था, यहाँ पर अभी भी डहलिया के कुछ कटिंग लगा हुआ है। तो डहलिया के कटिंग रेडी हो चुका है। मैं अभी भी रिपोर्टिंग नहीं कर पाया हूँ क्योंकि मेरे पास पॉट अवेलेबल नहीं है। तो जगह देखकर मैं धीरे धीरे सभी प्लांट को रिपोर्टिंग कर दूंगा आने वाले समय में। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो, मेरे सभी कटिंग्स और winter season में वेजिटेबल्स वाले सभी प्लांट्स की, जिसकी अपडेट मैं आप लोगों के साथ शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।